हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ एट ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ जो कि चार्जिंग से रिलेटेड है। आप मोबाइल को जब चार्ज करते हैं उन टिप्स को अगर फॉलो करेंगे तो आपके मोबाइल की battery life और मोबाइल की बैटरी की चलने की कैपेसिटी दोनों ही इंक्रीज होंगी। ये बिल्कुल सही बात बोल रहा हूँ क्योंकि ये मैंने अपने मोबाइल में यूज़ करके देखा हुआ है। ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ, उससे ज़रूरी आपको फ़ायदा होगा, डेफिनेटली फ़ायदा होगा। तो आगे चलते हैं दोस्तों। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जो कि सबसे पहला टिप है वो है ओरिजिनल चार्जर का। मतलब अगर आपके पास जो कंपनी के साथ आपको मोबाइल के साथ जो ओरिजिनल चार्जर या जो केबल आई है आपको उसी के साथ चार्ज करना चाहिए। आपको कोई भी अलग से थर्ड पार्टी चार्जर का यूज़ नहीं करना चाहिए, उससे battery life की आपकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और बैटरी ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अधिकतर आप यही कोशिश करिएगा जो ओरिजिनल चार्जर है आपका उसी से आपको अपने मोबाइल को चार्ज करना चाहिए, जिससे आपकी battery life अच्छी रहेगी और लॉन्ग लाइफ तक चलेगी। अगर आपका मोबाइल का चार्जर ख़राब हो गया है तो आप हो सके तो आप ओरिजिनल कंपनी के ऑफलाइन स्टोर से ख़रीदिए, हो सके तो या फिर ऑनलाइन परचेस करिए। मतलब सेम आपको उसी कंपनी का ख़रीदना चाहिए जिस कंपनी का आप अपना मोबाइल यूज़ कर रहे हो, तो सेम होना चाहिए तो ही आपके मोबाइल की बैटरी सही चलेगी। सबसे पहला टिप था कि आपको ओरिजिनल एसेसरीज ही यूज़ करना है। अगर आपकी उसकी केबल भी ख़राब हो गई है तो आपको केबल भी ओरिजिनल उसी कंपनी की यूज़ करिएगा तो ही आपकी battery life करेगी, battery life सही चलेगी, उससे आपकी बैटरी की चार्जिंग स्पीड भी सेम रहेगी और battery life को भी कोई इफेक्ट नहीं करेगा। तो सबसे पहला मेरा टिप यही था। जो दूसरा टिप मैं बताने वाला हूँ दोस्तों वो है चार्जिंग की टाइम को लेके। दोस्तों होता क्या है, कुछ लोग क्या करते हैं, चार्ज पे मोबाइल लगा दिया और लगा के भूल गए, रात भर लगा रहता है मोबाइल और पूरी रात मोबाइल चार्ज होता है। उससे होता क्या है, ये ओवर चार्ज हो जाता है मोबाइल। इससे भी मोबाइल की जो बैटरी है ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आपने देखा होगा कुछ मोबाइलों के जो बैटरी की जो पीछे से फूलने लग जाता है या पीछे का बैक फूल जाता है, ऐसा क्यों होता है? वो ओवर चार्जिंग की वजह से ही होता है। वो बैटरी है ना वो फूल जाती है अंदर ओवर चार्ज होने की वजह से। तो आप कोशिश करिएगा कि आपका मोबाइल फुल चार्ज होने के बाद एक्स्ट्रा चार्ज ना हो। अगर आपका मोबाइल हंड्रेड परसेंट चार्ज हो गया है तो आप उसको रिमूव कर दीजिए, उसको फुल नाइट लगा के मत रखिए, या अगर आप दिन में भी चार्ज कर रहे हैं तो उसको ओवर चार्ज होने से बचाइए। तो सब जो सेकंड टिप थी मेरी यही थी। जो तीसरी टिप बताने वाला हूँ दोस्तों, उसके लिए आपको करना क्या है दोस्तों, उसका मेरा जो तीसरी टिप का यूज़ ये है, आपने देखा होगा आजकल गूगल प्ले स्टोर पे आपको बहुत सारे ऐसे ऐप मिल जाएंगे कि आप इसे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, इससे आपकी मोबाइल की चार्जिंग की स्पीड बहुत तेज़ हो जाएगी या आपके मोबाइल बैटरी बहुत तेज़ बहुत जल्दी चार्ज हो जाएगा। इन ऐप्स को यूज़ बिल्कुल ना करिए, ये ऐप्स आपके मोबाइल को और ज़्यादा इफेक्टेड करेगी और आपकी बैटरी जो बाद में जो चलने यूजेस हैं वो भी आपकी ड्रेन करेगा। तो आप उन थर्ड पार्टी ऐप्स का यूज़ बिल्कुल ना करिए। अब मैं कहता हूँ कोई भी ऐप ऐसी इंस्टॉल ना करिए जो कि आपकी दावा करती है कि आपकी मोबाइल की बैटरी के चार्जिंग को स्पीड को बढ़ा देगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। उल्टा जो बैटरी की आपकी चलने की कैपेसिटी है उसको भी कम कर देगा, क्योंकि बैक में प्रोसेस चलता रहता है। तो आप ये उसको अनइंस्टॉल कर दिए अगर आपने डाउनलोड करा, अगर नहीं करा तो उसको डाउनलोड करने को मत सोचिए।
तो चौथा जो मेरा पॉइंट है दोस्तों वो है कि आपने देखा हो, बहुत सारे लोग आपने देखा हो यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस बनी हुई है, सबका यही कहना है कि मोबाइल की जो बैटरी की नॉर्मल जो परसेंटेज चार्जिंग है ट्वेंटी लेवल से और एट्टी लेवल के बीच में ही होना चाहिए। अगर आपका मोबाइल बैटरी चार्ज हो रही है, अगर ट्वेंटी से ज़्यादा नहीं कम होनी चाहिए तो आप ट्वेंटी पे हो तो उसको चार्ज पे लगा लीजिए और मैक्सिमम हंड्रेड तक होनी चाहिए, एट्टी तक होनी चाहिए, एट्टी के अबव ना हो। तो दोस्तों मेरा ये ओपिनियन है, उनका कहना बिल्कुल सही है, बट हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार आप एक बार ज़ीरो भी टच करिए और वहाँ पर हंड्रेड भी टच करिए। मतलब एक बार आप हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार अपने मोबाइल को पूरा डिस्चार्ज भी करिए और उसको हंड्रेड तक चार्ज भी करिए। इससे क्या होगा कि बैलेंस बड़ा रह, बना रहेगा, जो बैटरी का परसेंटेज है वो बिल्कुल लेवल में रहेगा, क्योंकि वो लो लेवल भी चले जाएगा और लास्ट लेवल भी चले जाएगा। तो आपको दोनों तीनों दोनों चीज़ों करनी चाहिए। हो सके तो आपके मोबाइल को डेली ट्वेंटी से एट्टी तक ही करिए, बाकी पंद्रह से बीस दिन में एक बार उसको ज़ीरो टू एक बार एक बार लो भी कर दीजिए और एक बार फुल चार्ज भी ज़रूर करिएगा। तो ये मेरे हिसाब से, क्योंकि ये मैं खुद करता हूँ तो मुझे लगता है ये बेस्ट चीज़ है, तो आप इसको ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों जो कि पांचवा टिप्स मैं बताने वाला हूँ, पांचवा टिप ये है कि आपको अपने मोबाइल को दिन में सिर्फ एक बार ही चार्ज करना चाहिए या मैक्सिमम दो बार चार्ज करना चाहिए। आप उसको बार बार चार्ज पर ना लगाएं कि अभी पचास परसेंट हुआ फिर चार्ज पर लगा दिया, अरे मेरा परसेंट चालीस परसेंट हुआ या साठ परसेंट बचा है मैं फिर साठ पर लगा दूँ, ऐसा ना करिएगा। उसको एक बार ट्वेंटी लेवल तक टच होनी चाहिए, उसके बाद ही उसको चार्ज पे लगाइए। हो सके तो पंद्रह लेवल भी या दस लेवल तक भी हो तो ही चार्ज पे लगाइए। बार बार उसको फिफ्टी परसेंट पे जाके या सिक्सटी परसेंट पे जाके चार्ज पे मत लगाइए, तो उससे भी बचें। तो एक्चुअली उसको पहले डिस्चार्ज होने दिए, उसके बाद ही चार्ज कर, जो उसकी एक्चुअल वर्किंग है उस लाइफ को चलने दीजिए, उसके बाद ही उसको चार्ज करिएगा, तो एक्स्ट्रा चार्ज ना करें। उसके बाद जो बताने वाला हूँ दोस्तों सिक्स्थ वाला, अपने मोबाइल को आप जब भी चार्ज पे लगाएं तो कोशिश करिए अपने मोबाइल को आप जब भी चार्ज पे लगाएं, हो सके तो मोबाइल को स्विच ऑफ कर पे लगाइए या बैटरी ओ सॉरी या फ्लाइट मोड को ऑन करके लगाइए। इससे होगा क्या, एक तो बैटरी की आपकी जो चार्जिंग की स्पीड है थोड़ी सी बढ़ेगी और battery life भी थोड़ी बढ़ेगी। तो आप हो सके तो मोबाइल को फ्लाइट मोड पे या चार्ज मोबाइल को स्विच ऑफ करके लगाएं चार्ज पे, तो ये आप नाइट पे कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि हमेशा करिए, हो सके तो अगर आप कर सकते हैं तो उससे भी करिए, इससे भी आपकी battery life बढ़ जाएगी। सेवन टिप इसमें दोस्तों ये है कि जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएं तो उसके अंदर उसको बिल्कुल जो उसका कवर है पूरे रिमूव कर लीजिए। कोई कोई मोटे मोटे कवर लगा के रखते हैं तो कवर को पूरे रिमूव कर लीजिए। रिमूव करने के बाद ही उसको प्लग इन करिए। उससे होता क्या है दोस्तों, आपने सुना होगा कि मोबाइल ब्लास्ट हो जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा मेजर कारण ये भी रहता है कि उसमें कवर ज़्यादा होने की वजह से हीटिंग हो जाती है। तो कोशिश करिएगा जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएं तो पूरे कवर को निकाल के चार्ज पे लगाएं, जिससे उसकी हीटिंग की कैपेसिटी थोड़ी कम हो जाए। तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। और लास्ट एक और लास्ट आखिरी टिप बताने वाला हूँ आठवें नंबर की। लास्ट टिप ये है दोस्तों कि जिस मोबाइल की जो कैपेसिटी है उसी के अनुसार उसको चार्जर को चार्ज करें। लाइक जिस किसी मोबाइल की कैपेसिटी है फिफ्टीन वाट तक के चार्जर को मतलब प्लग इन करके या फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करने की। अगर आप उसमें 18 या 20 वाट का प्लग इन करके चलाएंगे तो उसमें मोबाइल की बैटरी को बहुत हार्म होगा, या जिसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट ही नहीं है उसमें आप फास्ट चार्जर यूज़ कर रहे हैं तो वो भी मोबाइल की बैटरी को बहुत असर करता है। तो ये सब चीज़ ज़रूर ध्यान रखिए। जिस कैपेबिलिटी के लिए वो बना हुआ है, लाइक उसकी कैपेसिटी 15 वाट की है, 18 वाट की है, तो उसको उसी चार्जर से चार्ज करें, उसी वाट के चार्जर से, एबव चार्जर का यूज़ ना करें। इससे बैटरी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करती है, हीट होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो आप ये सब चीज़ें ध्यान रखिए दोस्तों। ये मैंने 8 टिप जो बताई हैं, ये टिप मैंने सब अपने मोबाइल पे यूज़ करी हुई है, जो कि मुझे लगता है कि बेस्ट टिप है। आप अपने मोबाइल पर ज़रूर करके देखिए, आपको ज़रूर इससे फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो वाली अच्छी लगी हो, जो, जो भी टिप आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है दोस्तों, Subscribe करना ना भूलें और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।